नववर्ष दो हज़ार तेईस का भविष्यफल, साल के तीन सौ पैंसठ दिन कैसे बीतेंगे? नववर्ष दो हज़ार तेईस में कैसी रहेगी सेहत? काम कारोबार में मिलेगी कितनी तरक्की? होगा अपार धन लाभ या फिर आएगी गरीबी? भाग्य के बल पर क्या कुछ पाएंगे? रिश्तों के लिए कैसा बीतेगा साल दो हज़ार तेईस? बारह राशियों के लिए साल दो हज़ार तेईस के बारह महीने कैसे रहेंगे? देखिए सिर्फ Dharm Gyan पर।
नमस्कार, चंडीगढ़ से Dharm Gyan की खास पेशकश नववर्ष दो हज़ार तेईस में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ KAVITA राणा, मेरे साथ आचार्य मयंक शर्मा जी। आपका स्वागत है सर।
धन्यवाद KAVITA जी। सभी दर्शकों का चंडीगढ़ से हार्दिक अभिनंदन, नमस्कार।
तो हर साल की तरह इस साल भी हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं कि ये आने वाला नववर्ष, ये आने वाला नया साल आप लोगों के लिए क्या कुछ लेकर आ रहा है। जी हाँ, साल की शुरुआत ही देखिए ग्रहण योग से हो रही है। एक जनवरी को चंद्रमा और केतु की युति से ग्रहण योग बन रहा है और सोचिए साल की शुरुआत जब ग्रहण योग से हो रहा हो और केतु का ये साल है, और ऐसे में इस साल इस दो हज़ार तेईस में आप लोगों को क्या कुछ मिलने वाला है। इस साल आपकी सेहत कैसी रहेगी पूरे साल, आपका काम कारोबार पूरे वर्ष कैसा चलेगा, आर्थिक पक्ष कितना आपका मजबूत होगा, कितना कमाएंगे, कितना जोड़ पाएंगे, जो कुछ आपने सोचा है कि भाई इस साल तो करके रहना है, क्या वो आप कर पाएंगे? जी हाँ, हर पहलू पर हम बात करेंगे मयंक जी से।
जी
आइए सबसे पहले साल की शुरुआत की ज्योतिष गणना क्या कहती है, ग्रह नक्षत्रों की चाल क्या कहती है, ये जान लेते हैं। बताइए मयंक जी।
बिल्कुल। देखिए दर्शकों, नए साल की शुरुआत में चंद्र और राहु की युति रहेगी आप ही की राशि में, और जैसे सभी जानते हैं कि चंद्रमा सवा दो दिन बाद राशि परिवर्तन करता है, तो इस बार कहना चाहिए योग बन रहा है कि नववर्ष पर चंद्रमा और राहु की युति बनेगी।
जी। हम्म।
चलिए पहले एक ग्रह स्थिति पर नजर डालते हैं, उसके बाद बताएंगे कौन से ग्रह आपको क्या लाभ देंगे। तो वर्ष की शुरुआत में आपके पहले भाव में राहु रहेंगे चंद्रमा के साथ, दूसरे भाव में लगन के स्वामी मंगल रहेंगे, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा भाव खाली है, सातवें भाव में केतु विराजमान है, आठवां भाव खाली, नवम भाव में बुध और सूर्य की युति होगी, दशम भाव में शुक्र और शनि रहेंगे, ग्यारहवां भाव खाली और बारहवें भाव में बृहस्पति है। तो ये ग्रह स्थिति एक जनवरी दो हज़ार तेईस की रहेगी, उस दिन की ग्रह स्थिति की ये कुंडली नजर आ रही है।
हम्म।
अब देखिए क्या होने वाला है, दो हज़ार तेईस में कई बड़े ग्रह चेंज होंगे, इवन सभी ग्रह चेंज होंगे।
जी।
सबसे पहले तो वर्ष की शुरुआत में सत्रह जनवरी को शनि जो है राशि परिवर्तन कर रहे हैं, बहुत बड़ा चेंज होगा ये। और शनि जो है आपके दशम भाव से एकादश भाव में आ रहे हैं, वहां भी स्वराशि के रहेंगे और शश नाम का पंच महापुरुष राजयोग बनाएंगे। मुख्य बात क्या रहेगी, ये शनि की मूल त्रिकोण राशि होगी और यहाँ शनि ज्यादा प्रभावी हो जाते हैं।
हम्म।
और देखिए बृहस्पति का भी राशि परिवर्तन हो जाएगा KAVITA जी। बाईस अप्रैल दो हज़ार तेईस को बृहस्पति बारहवें भाव से राशि परिवर्तन करके लग्न भाव में आ जाएंगे और राहु के साथ युति करेंगे, चांडाल दोष भी बन रहा है, एक ये होगा। तीसरा, वर्ष के अंत में, अक्टूबर के अंत में राहु और केतु भी राशि परिवर्तन करेंगे, यानी कि राहु और केतु वक्री चाल चलते हैं, तो राहु कहना चाहिए राशि परिवर्तन करते हुए बारहवें भाव में आ जाएंगे और जो आपके केतु हैं वो छठे भाव में आ जाएंगे।
जी।
तो ये कुछ बड़े ग्रहों का घटनाक्रम रहेगा जो कि दो हज़ार तेईस में मेष राशि वालों को प्रभावित करेगा।
हम्म।
हमने जो प्रेडिक्शन आपकी बनाई है वो हम आपको इन ग्रहों के परिवर्तन के बाद क्या प्रभाव पड़ेगा उसकी भी बताएंगे, और ग्रह परिवर्तन से पहले क्या ये वर्ष आपको शुभ फल देगा, नववर्ष की शुरुआत कैसी रहेगी, चंद्रमा की स्थिति आपके पूरे वर्ष भर में, उसके अकॉर्डिंग ये आपकी जो फलित है मेष राशि वालों का तैयार किया गया और ये चंद्र राशि के ऊपर आधारित है।
जी।
बता दें ना तो नाम राशि ना सूर्य राशि, ये चंद्रमा के ऊपर आधारित है, यानी कि जो आपकी चंद्र राशि होती है उसके अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे तो आपको सटीक गणना देखने को मिलेगी।
बिल्कुल, साल की शुरुआत से पहले ही देखिए हर कोई इसी उम्मीद में बैठा होता है कि भाई अब ये आने वाला साल ग्रह दशाओं के चलते उसके लिए क्या कुछ लेकर आ रहा है। और देखिए मुझे भी लगता है कि आपको भी इस नव वर्ष यानी कि दो हज़ार तेईस से ढेरों उम्मीदें होंगी, लेकिन क्या आप अपनी इन्हीं उम्मीदों पर इस साल खरे उतर पाएंगे? आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं आपकी सेहत को लेकर, क्योंकि देखिए सेहत है तभी सब कुछ है। तो आपकी Health इस पूरे साल कैसे रहेगी ये जान लेते हैं सबसे पहले। बताइए मयंक जी।
देखिए मेष राशि वालों की अगर सेहत की बात करें तो जैसे जैसे समय बीतता चला जाएगा दो हज़ार तेईस इनकी सेहत के दृष्टिकोण से काफ़ी बेहतर रहेगा, यानी कि बाईस के मुकाबले सेहत आपकी तेईस में अच्छी रहेगी।
हम्म। हम्म।
और लेकिन शुरुआती चार महीनों में जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में आपको अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखना है, खासकर खान पान का। गले छाती से संबंधित रोग परेशान कर सकते हैं।
हम्म।
अगर आपका काम घूमने फिरने का है, यात्राएं ज़्यादा रहती हैं आपके बिजनेस में या नौकरी में, तो आपको विशेष सावधानी बरतनी है, क्योंकि जगह जगह का खान पान बदलेगा तो आपकी सेहत पे असर पड़ना लाजमी है, तो आपको विशेष ध्यान रखना है।
जी।
लेकिन बाईस अप्रैल के बाद जैसे ही गुरु का राशि परिवर्तन होगा, गुरु लगन में आएंगे, बहुत ही अच्छा रहेगा, आपकी सेहत विशेष लाभकारी रहेगी, कोई बड़ी समस्या नहीं रहेगी।
हम्म।
लेकिन बाईस अप्रैल से पहले जो है विशेष सावधानी रखनी चाहिए मेष राशि वालों को।
हम्म।
खान पान पे संयम बरतें और ऑयली फूड, फास्ट फूड जो है ये आप पूरे वर्ष भर कम से कम खाएं। यानी कि जो लोग बहुत ज़्यादा बाहर के खाना खाने के शौकीन हैं उनको इस वर्ष थोड़ा सा संभल कर चलना पड़ेगा।
जी।
और छठे भाव का स्वामी वर्ष की शुरुआत में आपके नवम भाव में है, तो इसलिए कोई पुरानी बीमारी उभरने के योग नहीं है।
हम्म।
ये वर्ष आपके लिए सेहत के लिहाज से मैं देख रहा हूं कि अप्रैल से विशेष शुभ रहेगा।
चलिए, ये तो बात की हमने आपकी Health को लेकर कि इस पूरे नव वर्ष में यानी कि इस साल आपकी Health पूरी कैसे रहने वाली है। अब आइए बात हो जाए स्टूडेंट्स को लेकर, क्योंकि देखिए करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से स्टूडेंट्स के लिए हर साल बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ऐसे में ये आने वाला ये साल आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, मेष राशि से जुड़े स्टूडेंट्स के बारे में जान लेते हैं।
छात्रों के लिए समय KAVITA जी बहुत अच्छा रहेगा।
हम्म।
वर्ष की शुरुआत में जो छात्र विदेश में जाकर पढ़ना चाहते हैं उनके लिए सुनहरा मौका रहेगा, उनका विदेश में एडमिशन हो जाएगा और कोई बड़ी सफलता भी मिलेगी।
जी।
जिन छात्रों की शिक्षा समाप्त हो चुकी है, पूर्ण हो चुकी है, अगर वो नौकरी ढूंढना चाह रहे हैं तो उनके ये ख्वाहिश जो है, ये इच्छा पूरी हो सकती है।
जी।
तो ये वर्ष छात्रों के लिए मैं देख रहा हूँ पूरा वर्ष ही बहुत अच्छा रहेगा।
हम्म।
बाईस अप्रैल के बाद जैसी लगन में गुरु आएंगे तो आपकी शिक्षा के क्षेत्र में ख्याति प्राप्ति का योग भी है।
हम्म।
जो लोग शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं या विदेश जाकर पढ़ना चाहते हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा समय रहेगा।
जी।
तो ये संपूर्ण वर्ष जो है छात्रों के लिए किसी बड़ी सौगात से कम नहीं है। उनको अपना ध्यान बस पढ़ाई में लगाना है, क्योंकि वर्ष की शुरुआत में राहु लगन में होंगे, ध्यान भटक सकता है, मन पढ़ाई में लगाना है।
हम्म।
तो शिक्षा प्राप्ति के लिए ये वर्ष बहुत ही अच्छा रहेगा। छात्रों के बहुत अच्छे मार्क्स भी आएंगे और उनको बड़ी सफलता भी मिलेगी।
चलिए, बात हो गई स्टूडेंट्स को लेकर भी हमने जान लिया मयंक जी से कि उनके लिए दो हज़ार तेईस क्या कुछ लेकर आ रहा है। और अब आप पर्सनल लाइफ के बारे में बात करते हैं। रिश्ते बहुत नाजुक होते हैं, बहुत ही डेलिकेटेड होते हैं वो, और ऐसे में ये साल आपके रिश्तों के लिए कितना खूबसूरत रहने वाला है। आपकी मैरिड लाइफ है या फिर आपकी लव लाइफ है, तो किस तरह का बैलेंस आप इस साल अपने रिश्तों में बना कर रख पाएंगे, मयंक जी से जानते हैं।
देखिए, वर्ष के शुरुआती समय में आपको थोड़ा सावधान रहना चाहिए, क्योंकि लगन में राहु, बारहवें भाव में बृहस्पति रहेंगे और आपके विवाह स्थान पर केतु विराजमान है।
हम्म।
तो जीवन साथी के साथ छोटी मोटी मनमुटाव या गलतफहमी पैदा हो सकती है और ये कभी कभी बड़ा रूप भी ले सकती है। तो आप वाद विवाद टालें, खासकर अपने जीवन साथी के साथ।
जी।
किसी भी तरह की विपरीत परिस्थिति से बचने का प्रयास करें, अन्यथा जो है स्थिति बड़ी खराब हो सकती है।
हम्म।
बाईस अप्रैल के बाद जैसे ही लगन में गुरु आ जाएंगे तो स्थिति में सुधार होगा, चाहे आपकी लव लाइफ हो, मैरिड लाइफ हो, वो धीरे धीरे बेहतर हो जाएगी।
हम्म।
और अप्रैल के बाद से, बाईस अप्रैल के बाद से आपके वैवाहिक जीवन में खुशियां रहेंगी और जो लोग अनमैरिड हैं उनके विवाह के भी योग बनेंगे, लव मैरिज के भी आपके योग इस साल बनते हुए नजर आ रहे हैं।
जी।
जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं, बाईस अप्रैल के बाद उनके घर में संतान प्राप्ति के योग भी होने के स्थितियां नजर आ रही हैं, ग्रह स्थिति ऐसी कह रही है। तो कुल मिलाकर बाईस अप्रैल तक आपको ज़रा सावधान रहना, उसके बाद आपकी लव लाइफ और मैरिड लाइफ वो काफ़ी अच्छी रहने वाली है।
जी। तेईस में क्या कहता है आपका कार्य क्षेत्र? जी हाँ, बहुत सारे आपके मन में बहुत अपने काम को लेकर आप बहुत फोकस होंगे कि भाई इस साल तो ये करना है, और कई लोग जॉब स्विच करने की भी सोच रहे होंगे कि भाई, और कई लोग ऐसे भी होंगे जो अब तक नौकरी करते आए हैं लेकिन अब कुछ अपना करना है। तो साल की शुरुआत में कुछ नया करना है या नहीं करना चाहिए, कैसा रहेगा ये साल आपके कार्य क्षेत्र के लिए, चाहे आप जॉब में हैं या फिर बिजनेस में, मयंक जी से जानते हैं।
देखिए, कार्य क्षेत्र को देखें तो दो हज़ार तेईस आपके लिए दो हज़ार बाईस से बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि जनवरी में ही शनि राशि परिवर्तन करके लाभ स्थान में आ रहे हैं, तो व्यापारियों को बड़ा जबरदस्त धन लाभ होगा, काम कारोबार में बड़ी अच्छी सफलता मिलेगी और आर्थिक स्थिति भी आपकी अच्छी रहेगी।
हम्म जी। हम्म
शनि लाभ स्थान में आते हैं तो लाभ ही लाभ देते हैं और शनि अपनी मूल त्रिकोण राशि में रहेंगे, तो नौकरी पेशा लोग हैं, व्यापारी हैं, उनके लिए समय बहुत अच्छा रहेगा।
जी।
जनवरी से ही, सत्रह जनवरी के बाद से ही आपके काम कारोबार में एक ग्रोथ देखने को मिलेगी, बेनिफिट्स मिलेंगे आपको।
हम्म
जो लोग नौकरी परिवर्तन करना चाहते हैं उनको भी सत्रह जनवरी के बाद अच्छा लाभ शनिदेव देते हुए नजर आ रहे हैं।
मयंक जी, जिनके काम में अब तक बाधाएं आ रही थी, जो उनके दिमाग में जो प्लान्स थे कि भाई इस साल ये करना है काम को लेकर, क्या लगता है उसमें कोई कोई रुकावट अब आगे रहेगी?
जी देखिए, कोई बड़ी रुकावट नहीं रहेगी।
हम्म
जो लोग नए कार्य की शुरुआत करना चाहते हैं उनको अप्रैल तक रुकना चाहिए।
अच्छा।
कारण क्या है समझाता हूँ। बाईस अप्रैल को बृहस्पति लगन में आ रहे हैं, तो यहाँ जब बृहस्पति लगन भाव में आते हैं तो नए कार्य की शुरुआत कर देनी चाहिए, विशेष लाभकारी रहेंगे और आपको नए कार्यों में भी सफलता मिलेगी।
हम्म जी। यानी कि अगर आपको कोई बड़ा परिवर्तन करना है अपने कार्यक्षेत्र से जुड़ा, तो आप बाईस अप्रैल तक का आपको इंतज़ार करना पड़ेगा।
बिल्कुल।
और देखिए, आपके काम से ही आपका धन भाव भी जुड़ा होता है। जी हाँ, मेहनत कर रहे हैं लेकिन कमाएंगे कितना, जोड़ कितना पाएंगे। जो सोचा है कि भाई नई गाड़ी लेनी है, मकान जोड़ना है, क्या उसका समय अब आ गया है? मयंक जी से जानते हैं।
मेष राशि वालों के लिए ये जो साल है वाकई में बहुत ही शानदार रहेगा।
हम्म
जो लोग बड़ा घर लेने की प्लानिंग कर रहे हैं, बड़ी गाड़ी लेना चाहते हैं, उनका ख्वाब, उनका सपना पूरा हो सकता है।
जी।
शनिदेव और बृहस्पति इस वर्ष आपको सब कुछ देने वाले हैं, तो इसलिए ग्रहों की स्थिति आपके लिए बहुत ही उत्तम रहेगी और ग्रह चाल जो है आपके लिए बड़ी सकारात्मक रहेगी।
हम्म
सभी तरह के सुख सुविधाएं आपको प्राप्त होंगी मेष राशि वालों के, चाहे घर परिवार की बात करें, काम कारोबार हो, आर्थिक स्थिति हो, बहुत ही बढ़िया ये समय आपके लिए रहेगा।
जी।
नए मकान वाहन का भी योग है और आर्थिक स्थिति बड़ी जबरदस्त रहेगी, क्योंकि शनि लाभ स्थान में रहेंगे, लगन में गुरु रहेंगे, गुरु लगन में रहकर आपके भाग्य की वृद्धि करेंगे, शनि लाभ स्थान में रहकर लाभ बढ़ाएंगे।
हम्म हम्म
तो ये बहुत ही अच्छा भाग्य और लाभ जब दोनों ही प्रबल हों तो ये समझिए कि जितनी मेहनत आप करेंगे उसका दोगुना फल आपको मिलेगा।
हम्म जी, दो गुना फल इनको मिलने वाला है।
तो इसलिए इस वर्ष में आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है।
हम्म
खासकर बाईस अप्रैल के बाद से आपका भाग्य चमकेगा, नए कार्य की शुरुआत होगी, जीवन में बड़ा परिवर्तन आएगा।
बिल्कुल।
मयंक जी, भाग्य प्रतिशत क्या कहता है इस नव वर्ष दो हज़ार तेईस में इनका?
देखिए, इस वर्ष भाग्य जो मैं देख रहा हूँ नब्बे फीसदी पूरे वर्ष इनके साथ रहेगा।
हम्म।
भाग्य नए साल की शुरुआत में उतना साथ नहीं देगा, लेकिन आप देखेंगे जैसे जैसे वर्ष बढ़ता चला जाएगा, फरवरी मार्च के बाद भाग्य आपका धीरे धीरे प्रबल होना शुरू होगा और अप्रैल के बाद से तो पूरी तरीके से भाग्य आपका साथ रहेगा।
हम्म। जी।
और जो आप करना चाहते हैं इस वर्ष में अप्रैल के बाद कीजिए तो निश्चित रूप से बड़ी सफलता मिलेगी।
हम्म।
और हमारी शुभकामनाएं भी मेष राशि वालों के साथ हैं।
हम्म।
आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और काम कारोबार भी बड़ा जबरदस्त रहेगा।
बिल्कुल मयंक जी, केतु का ये साल है, मायावी केतु, एक छोटी सी सलाह दर्शकों के लिए।
जी देखिए, मेष राशि वालों को इस वर्ष में एक सलाह मैं देना चाहूंगा।
हम्म।
एक तो किसी भी तरह के वाद विवाद से आपको बचना चाहिए, खासकर अक्टूबर तक, क्योंकि राहु और केतु आप ही की राशि में रहेंगे, तो कोई भी किसी भी तरह की कंट्रोवर्सी से बचना चाहिए, वाद विवाद से बचना चाहिए, अच्छा रहेगा आपके लिए।
जी। हम्म। हम्म।
कोई भी कोर्ट कचहरी के मुकदमे चल रहे हों तो वहां पे समझौता करने का प्रयास करें तो ये आपके लिए बेहतर रहेगा, खासकर अप्रैल तक।
हम्म।
नए कार्य की शुरुआत अप्रैल से पहले मत करें। विवाह के योग अप्रैल के बाद या कोई प्रस्ताव भी आता है तो उसको अप्रैल तक के लिए होल्ड कर दें, अप्रैल के बाद ही आप उस रिश्ते में आगे बढ़ें तो आपके लिए बेहतर रहेगा।
हम्म। हम्म।
और थोड़ा सा आपको क्या करना है, खान पान पे पूरे वर्ष ध्यान देना है। रोग चोट या वाहन दुर्घटना होने की आशंका है। इस वर्ष में वाहन चलाते समय मेष राशि वालों को सावधानी बरतनी चाहिए और मांस मदिरा का सेवन ना करें मेष राशि वालों, क्योंकि मई से चांडाल दोष भी बनेगा, तो सावधानी ये बरतनी है आपको।
हम्म। बिल्कुल, और जैसे कि मयंक जी ने बताया कि तेईस में बड़े बड़े ग्रहों का राशि परिवर्तन भी है, मायावी केतु का ये साल भी है, और ऐसे में क्या कुछ उपाय इस साल आपको करने चाहिए जान लेते हैं।
देखिए, इस संपूर्ण वर्ष आपको क्या करना चाहिए, गुरुदेव की आराधना करनी चाहिए।
हम्म।
ओम बृहस्पति नमः मंत्र का जाप करें।
हम्म।
बृहस्पतिवार के दिन मंदिर में बेसन के लड्डू और पीले वस्त्र का दान करें। रोजाना अपने माथे पर या गले पर, छाती पर आपने हल्दी का या केसर का तिलक लगाना है, विशेष लाभ रहेगा।
हम्म। जी।
गणेश जी की आराधना संपूर्ण वर्ष करें।
हम्म।
शनिदेव को प्रसन्न करें तो देखिएगा ये वर्ष आपको ढेरों खुशियां और तरक्की देने वाला है।
चलिए, तो ये आज हमने आपको बताया दो हज़ार तेईस आप लोगों के लिए क्या कुछ लेकर आ रहा है, और उम्मीद भी करते हैं कि आपको इस साल से जितनी भी उम्मीदें हैं वो पूरी हो और आपके लिए ये साल बहुत ही एक सकारात्मक ऊर्जा लेकर आए। और मेरी तरफ से, मयंक जी की तरफ से आपको नववर्ष दो हज़ार तेईस की ढेरों शुभकामनाएं।
जी, ढेरों शुभकामनाएं।
और इसी के साथ हम दोनों को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
नमस्कार।